दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Money Matters में। और आज की ये वीडियो बहुत एक पॉजिटिव खबर लेकर आया हूं मैं आप लोगों के लिए कि अगर आपका jan dhan account है, यानी कि आपने जो महत्वाकांक्षी योजना है मोदी जी की, उसके अंतर्गत आपने जन धन के द्वारा अपना अकाउंट खुलवाया था, जो कि एक ज़ीरो बैलेंस का अकाउंट था, तो उसमें अब आपको एक लाख तीस हज़ार रुपये का फ़ायदा आपको मिलेगा। किस तरह से मिलेगा, क्या होगा, उसके लिए वीडियो आपको अंत तक देखनी पड़ेगी। साथ साथ अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी आपको प्रेस करना पड़ेगा और साथ साथ अभी से आपको वीडियो को लाइक भी करना होगा। और अगर अभी तक आपने नहीं खुलवाया है अपना जन धन का अकाउंट, तो आपको किस तरह से खुलवाना है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। देखिए, महत्वाकांक्षी एक योजना थी माननीय मोदी जी की, जिसके थ्रू या कहूँ डिजिटलाइजेशन करने के लिए उन्होंने ज़ीरो बैलेंस से अकाउंट्स खुलवाए थे। और आपको पता ही है, चाहे ई श्रम कार्ड हो, चाहे आयुष्मान कार्ड है, चाहे आपका लेबर कार्ड है, आपकी जितनी भी योजनाएं गवर्नमेंट द्वारा चलाई जाती हैं वो आपके अकाउंट में ही उनका पैसा जो है आता है। इसलिए अकाउंट होना आज की डेट में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसी को ध्यान में रखते हुए जन धन की योजना स्टार्ट की गई थी, उसमें आज एक अच्छा अपडेट आया है। अब आपको एक लाख तीस हज़ार रुपये का यहाँ पर फ़ायदा मिलेगा। इसमें एक लाख रुपए आपका दुर्घटना बीमा है। अगर आपकी मृत्यु दुर्घटना में होती है तब आपके परिवार वालों को, या कहूँ आपने जिसको नॉमिनी भरा होगा उसको एक लाख रुपए की सहायता दी जाएगी। वहीं पर अगर आपकी अनहोनी होती है, यानी कि आपकी मृत्यु हो जाती है, खास तौर से जिसका खाता है, खाता धारक की अगर मृत्यु हो जाती है, उस केस में परिवार वालों को या नॉमिनी को तीस हज़ार रुपये आपको दिए जाएंगे। तो यहाँ पर एक लाख तीस हज़ार की जो एक तरीके से आर्थिक मदद है वो आपको दी जा रही है। अगर आपकी मृत्यु एक दुर्घटना में होती है तब एक लाख रुपए मिलेंगे, और अगर आपकी मृत्यु नॉर्मल होती है तब आपके नॉमिनी को तीस हज़ार रुपये मिलेंगे, या जो अगर नॉमिनी की भी डेथ हो चुकी है तो फिर जो वारिस होगा उसको वहाँ पर वो तीस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। इसमें एक नई अपडेट है, या कहूँ थोड़ी पुरानी अपडेट है, कि दो लाख रुपए का एक तरीके से आपको इंश्योरेंस कवर दिया जा रहा है। इसमें एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर है। अगर आप बीमार पड़ते हैं या अगर आपकी कोई बीमारी लगती है तो आपको दो लाख रुपए का यहाँ पर एक्सीडेंटल कवर भी दिया जाता है। यानी कि अगर आप दुर्घटना में बीमार होते हैं तो उस केस में आपका जो इलाज है उसमें जो खर्चा होगा वो उन दो लाख रुपए में से किया जाएगा। ये अच्छी स्कीम है। तो टोटल हमारे पास तीन लाख तीस हज़ार रुपये का बेनिफिट इसमें आपको मिल रहा है। ध्यान रखिएगा, ये आयुष्मान कार्ड वाला नहीं है, ये एक्सीडेंटल कवर बीमा है। अगर आप किसी दुर्घटना में गंभीर रूप से घायल होते हैं या घायल होते हैं तब आपका इलाज का जो खर्चा होगा वो इस बीमा में से किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि जनधन की योजना के लिए आपको किस किस डॉक्यूमेंट की ज़रूरत है। देखिए, ऑलरेडी जिनके पास ये अकाउंट है उनके लिए ये ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन अगर अभी तक आपने अकाउंट नहीं खुलवाया है तो उसके लिए आपको अपने नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस में जाना होगा, या कोई ग्रामीण बैंक है आप उसमें भी खुलवा सकते हैं, या आप नेशनलाइज बैंक है, आसपास एसबीआई का अकाउंट, एसबीआई की ब्रांच है, पीएनबी की ब्रांच है, यूनियन बैंक है, जितने भी नेशनलाइज बैंक हैं उनमें आप अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं। आप अकाउंट खुलवाने के लिए मिनिमम चीज़ें क्या चाहिए? देखिए, आधार कार्ड अगर आपके पास है तो आपको और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। पैन कार्ड है, आधार कार्ड, पैन कार्ड, आपका ड्राइविंग लाइसेंस, आपका राशन कार्ड, आपका नरेगा मनरेगा का कार्ड, अगर ये आपके पास है तो आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। साथ साथ यहाँ पर आपको फ्री मोबाइल बैंकिंग की सुविधा प्राप्त की जाती है, दी जाती है। साथ साथ आपको एटीएम दिया जाता है, पासबुक मिलती है। जो एक नॉर्मल अकाउंट होता है, जो सेविंग अकाउंट होता है, वही एक अकाउंट होता है ये, बट ये ज़ीरो बैलेंस वाला अकाउंट होता है। इसके अंदर आपकी जितनी भी योजनाएं होती हैं, जो भी पैसा आता है गवर्नमेंट की तरफ से, वो डायरेक्टली आपके अकाउंट में यहाँ पर आ जाता है। इसमें आपको ओवरड्राफ्ट की सुविधा भी मिलती है। अगर आप एक अकाउंट को खुलवाते हैं तो छः महीने के बाद आपको ओवरड्राफ्ट की सुविधा यहाँ पर मिल जाती है। और फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि दो लाख रुपए का एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर है, तीस हज़ार रुपये का लाइफ कवर है और एक लाख रुपए आपका दुर्घटना बीमा यहाँ पर दी जाती है। यहाँ इसके अगर इस अकाउंट को अगर आप खुलवा लेते हैं तो उस इस अकाउंट में खुलने के बाद सरकारी योजनाओं के लाभ भी आपको प्राप्त होते रहते हैं, क्योंकि ये डायरेक्टली कनेक्टेड होता है केंद्र सरकार से। तो अगर अभी तक आपने नहीं खुलवाया है तो आज ही अपना अकाउंट खुलवा लीजिए। दस वर्ष के अगर बच्चा है तो उसका भी जनधन अकाउंट आप यहाँ पर खुलवा सकते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी बताइएगा कमेंट करके, और यूं ही अपडेट्स लेने के लिए मुझे सब्सक्राइब करते रहिए, चैनल को लाइक करते रहिए, वीडियो को लाइक करते रहिए, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो भी कीजिएगा। अगर आपको कहीं पर कोई समस्या आ रही है तो आप वहाँ पर मुझसे बात कर सकते हैं, साथ साथ कमेंट करके भी मुझसे पूछ सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।